Hello friends, my name is Rajan. इस वीडियो में हम Sidebar Menu क्रिएट करेंगे with the help of HTML, CSS and Bootstrap। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे Sidebar Menu क्रिएट करके रखा हुआ है, जिसमें कि मैंने एक इमेज यूज करी है और यहाँ पे टेक्स्ट है और यहाँ पे हमारे Social Media आइकन्स है और इन पे मैंने होवर इफेक्ट लगाया है। और आइकन्स के बाद यहाँ पे आप नेविगेशन मेन्यू के लिंक्स देख सकते हैं और लिंक्स के साथ साथ यहाँ पे मैंने आइकन्स का यूज़ किया है और आइकन्स पे मैंने यहाँ पे होवर इफेक्ट लगाया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इस Sidebar Menu को क्रिएट करना सीखेंगे। गाइस, अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मैं अपनी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए हम इस Sidebar Menu को क्रिएट करना स्टार्ट करते हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो गाइस, सबसे पहले मैं आपको इसका फोल्डर स्ट्रक्चर समझा देता हूँ। मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है जिसका नाम है sidebar. Sidebar फोल्डर के अंदर यहाँ पे एक इमेज है जिसकी एक्सटेंशन है जेपीजी और ये हमारी HTML की फाइल है जिसका नाम है इंडेक्स। और यहाँ पे मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है जिसका नाम है CSS और CSS folder के अंदर हमारी CSS की फाइल है जिसका नाम है स्टाइल। मैंने यहाँ पे CSS की फाइल को और HTML की फाइल को सबलाइम टेक्स्ट में ओपन किया हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये CSS की फाइल है और ये HTML की फाइल है। और यहाँ पे मैंने HTML का सिंटेक्स पहले से लिखा हुआ है और यहाँ पे मैंने लिंक टैग का यूज करके CSS की फाइल को HTML की फाइल के साथ लिंक पहले ही कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारी CSS की फाइल है वो है CSS folder के अंदर और उसका नाम है स्टाइल और एक्सटेंशन है डॉट CSS। और मैंने यहाँ पे टाइटल के अंदर Sidebar Menu लिख दिया है। तो हम यहाँ पे सबसे पहले बूटस्ट्रैप का CDN लगाएंगे और फॉन्ट ऑसम का CDN लगाएंगे। तो उसके लिए हमने गूगल पे सर्च करना है बूटस्ट्रैप CDN और आपने इस वेबसाइट को ओपन करना है bootstrapcdn.com और आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे आपको बूटस्ट्रैप के वर्जन दिख जाएंगे 5.1.2, 4.6.0। तो यहाँ पे मैं 4.6.0 वर्जन यूज करूंगा और यहाँ पे एरो पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे HTML में क्लिक करूंगा। तो आपको यहाँ पे एक मैसेज दिखेगा कॉपी टेक्स्ट टू क्लिपबोर्ड। तो यहाँ पे हमारा जो HTML का लिंक टैग था वो कॉपी हो चुका है और यहाँ पे मैं उसे टाइटल टैग के बाद पेस्ट कर दूंगा। बूटस्ट्रैप का CDN लगाने के बाद अब हम फॉन्ट ऑसम का CDN लगाएंगे। फॉन्ट ऑसम के CDN के लिए आपने गूगल पे इसको सर्च करना है फॉन्ट ऑसम 4.7 CDN W3 schools और आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है w3schools.com और आपके सामने ये ओपन हो जाएगी और आपने इस लिंक को कॉपी कर लेना है और यहाँ पे लगा देना है। इसे मैं सेव कर देता हूँ और अब हम यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैं हेडर टैग का यूज करूंगा और इसे मैं आईडी दे दूंगा हेडर अंडरस्कोर न्यू। हेडर के अंदर यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूंगा जिसको मैं क्लास दूंगा डी हाइफन फ्लेक्स और एक और क्लास दूंगा फ्लेक्स हाइफन कॉलम। ये दोनों क्लासेस बूटस्ट्रैप की क्लासेस हैं और ये हमारी यूजर डिफाइंड क्लास है। डी फ्लेक्स डिव के अंदर यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूंगा जिसको मैं यूजर डिफाइंड क्लास दूंगा प्रोफाइल। प्रोफाइल डिव के अंदर यहाँ पे इमेज टैग का यूज करूंगा और इसके अंदर मैं इमेज का सोर्स दे देता हूँ। हमारी इमेज है प्रोफाइल नाम से, ये रही हमारी इमेज। इसका मैं नाम कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट, एक्सटेंशन है डॉट जेपीजी और इसे मैं क्लास दूंगा I M G hyphen fluid और एक और क्लास दूंगा राउंडेड हाइफन सर्कल। और यहाँ पे मैं ऑल्ट एट्रीब्यूट का यूज करूंगा और इसमें मैं लिख दूंगा इमेज। इमेज टैग के बाद यहाँ पे मैं एच वन टैग का यूज करूंगा और इसे मैं क्लास दे दूंगा टेक्स्ट हाइफन लाइट। एच वन के अंदर मैं एंकर टैग का यूज करूंगा। एंकर टैग के अंदर मैं एच आर एफ का यूज करूंगा और एच आर एफ के अंदर मैं हैश दे दूंगा और एंकर में मैं लिखूंगा web dev. H one tag के बाद यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूंगा जिसको मैं क्लास दूंगा सोशल अंडरस्कोर लिंक्स। मैं इसे एक और क्लास दूंगा एम टी हाइफन फोर, एक और क्लास दूंगा टेक्स्ट हाइफन सेंटर। इस डिव के अंदर मैं एंकर टैग का यूज करूंगा और इसके एच आर एफ के अंदर मैं हैश दूंगा। एंकर टैग के अंदर मैं आई टैग का यूज करूंगा जिसको मैं क्लास दूंगा फॉन्ट ऑसम की फा फा हाइफन ट्विटर। मैं इस एंकर टैग को कॉपी करता हूं और चार बार और पेस्ट कर दूंगा, एक दो तीन चार। और यहाँ पे मैं क्लास चेंज कर दूंगा सेकंड वाले एंकर टैग के अंदर जो आई टैग है उसकी। यहाँ पे मैं क्लास दूंगा फा फा फेसबुक, फेसबुक के आइकन के लिए। और थर्ड वाले आई टैग की मैं क्लास दूंगा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम के बाद यहाँ पे मैं यूज करूंगा स्काइप। स्काइप के बाद यहाँ पे लिंक्डइन। सेव, ब्राउजर में से ओपन करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इमेज भी आ चुकी है, टेक्स्ट भी आ चुका है और यहाँ पे आइकन्स भी आ चुके हैं। हमारा जो प्रोफाइल डिव था वो यहाँ पे स्टार्ट है और यहाँ पे क्लोज है। प्रोफाइल डिव के बाद यहाँ पे मैं नेव टैग का यूज करूंगा और इसे मैं आईडी दूंगा नेव बार और इसे मैं क्लास दूंगा नेव हाइफन मेन्यू और एक और क्लास दूंगा नेव बार। नेव टैग के अंदर यहाँ पे मैं यूएल टैग का यूज करूंगा और यूएल के अंदर मैं एल आई टैग का यूज करूंगा। एल आई टैग के अंदर मैं एंकर टैग का यूज करूंगा और इसके एच आर एफ के अंदर मैं हैश दूंगा। एंकर टैग में मैं आई टैग का यूज करूंगा जिसको मैं क्लास दूंगा फा फा।
हाइफन होम। आई टैग के बाद यहाँ पे मैं स्पैन टैग का यूज करूंगा और स्पैन में मैं लिखूंगा होम और एंकर को यहाँ पे मैं क्लास दूंगा नेव हाइफन लिंक। मैं इस एल आई टैग को कॉपी करता हूँ और चार पांच बार पेस्ट कर दूंगा, एक दो तीन चार पाँच। और यहाँ पे मैं इसके आइकन्स और यहाँ पे टेक्स्ट चेंज कर देता हूँ जल्दी से। तो गाइज मैंने यहाँ पे सारे आइकन्स चेंज कर दिए हैं और यहाँ पे लिंक्स का जो टेक्स्ट था वो भी चेंज कर दिया है। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये था हमारा फर्स्ट लिंक, ये है सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ। आप यहाँ पे आइकन की क्लासेस देख सकते हैं और यहाँ पे टेक्स्ट भी देख सकते हैं। मैं इसे सेव करता हूँ, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिंक्स भी आ चुके हैं और यहाँ पे साथ में आइकन्स भी आ चुके हैं। तो अब हम इसकी CSS करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे हेडर की आईडी कॉपी करेंगे, हेडर न्यू, और CSS में जाके हैश लगा के यहाँ पे मैं आईडी को पेस्ट कर दूंगा और पोजीशन में से दूंगा fixed, top zero, left zero, bottom zero, width में से दूंगा 300 पिक्सल, जेड इंडेक्स 9999, पैडिंग में से दूंगा टॉप बॉटम से 0, लेफ्ट राइट से 15 पिक्सल, बैकग्राउंड कलर में यहाँ पे यूज करूंगा हैश zero four zero B one four और यहाँ पे मैं ओवरफ्लो वाई यूज करूंगा ऑटो और ट्रांजिशन का यहाँ पे मैं यूज करूंगा 0.5 S all. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हेडर न्यू की CSS हो चुकी है। हेडर न्यू की CSS के बाद यहाँ पे जो इमेज है इसकी CSS करूंगा मैं, तो इस आईडी को मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करूंगा और यहाँ पे लिखूंगा IMG और यहाँ पे एक क्लास को कॉपी कर लूंगा प्रोफाइल को, क्योंकि प्रोफाइल डिव के अंदर हमारा इमेज टैग है, तो इसको मैं यहाँ पे लगा दूंगा डॉट लगा के। इमेज टैग को मैं मार्जिन दूंगा टॉप बॉटम से 15, लेफ्ट राइट से ऑटो। मार्जिन के बाद यहाँ पे इसको मैं डिस्प्ले कर दूंगा ब्लॉक। डिस्प्ले ब्लॉक देने के बाद विड्थ में से दूंगा 120 पिक्सल, बॉर्डर में से दूंगा 8 pixel, solid hash two C two F three F. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इमेज टैग की CSS हो चुकी है। इमेज टैग के बाद यहाँ पे आपको web dev लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। अब मैं इसकी CSS करूंगा, तो यहाँ पे मैं इसे कॉपी करता हूँ पेरेंट क्लासेस और आईडी को, और इसके अंदर जो एच वन है मैं उसकी CSS कर देता हूँ। Font size 24 pixel, margin 0, padding 0, font weight 700, text align centre, save, refresh. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एच वन की CSS हो चुकी है। H1 के अंदर जो एंकर टैग है अब हम उसकी CSS करेंगे। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये रहा H1, इसके अंदर है एंकर टैग, इसकी CSS करेंगे अब हम। तो इसे मैं कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट, और H1 के अंदर जो ए टैग है उसकी CSS करूँगा अब मैं। Colour hash F F F, text decoration none, save, refresh. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एंकर टैग की CSS भी हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे सोशल लिंक्स के अंदर जो एंकर टैग है उसकी CSS करूँगा। तो यहाँ से मैं सोशल लिंक्स को कॉपी कर लेता हूँ जो कि हमने क्लास दी थी, डॉट लगा के पेस्ट, और जो पेरेंट आईडी और क्लास है उसे यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। सोशल लिंक्स के अंदर जो ए है उसको मैं यहाँ पे लिखूंगा। तो यहाँ पे मैं एंकर टैग को फॉन्ट साइज दूंगा 18 pixel, display inline block, background colour यहाँ पे मैं दूंगा hash two one two four three one, colour में से दूंगा hash F F F, line height में से दूंगा 1, पैडिंग में से दूंगा टॉप बॉटम से 8 पिक्सल, लेफ्ट राइट से 0, मार्जिन में दूंगा राइट से 4 पिक्सल। मार्जिन देने के बाद यहाँ पे मैं बॉर्डर रेडियस दूंगा 50%, टेक्स्ट अलाइन सेंटर, विड्थ में से दूंगा 36 पिक्सल, हाइट में से दूंगा 36 पिक्सल, ट्रांजिशन में से दूंगा 0.3 एस, ऑल, सेव। ब्राउजर में जाके रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सोशल लिंक्स के अंदर जो ए टैग थे उसकी CSS हो चुकी है। अब हम इस पे होवर इफेक्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जाके मैं इसे कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखूंगा कॉलन होवर। होवर पे यहाँ पे मैं कलर चेंज कर दूंगा hash F F F, text decoration none, और बैकग्राउंड कलर मैं यहाँ पे दूंगा hash one four nine D D D. Save, browser में जाके रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा होवर इफेक्ट भी वर्क कर रहा है। एंकर पे होवर इफेक्ट लगाने के बाद अब मैं नैव मेन्यू की CSS करूंगा। तो इस क्लास को मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जाके मैं डॉट लगा के पेस्ट करूंगा। पैडिंग में दूंगा टॉप बॉटम से 30 पिक्सल, लेफ्ट राइट से 0। नैव मेन्यू के अंदर जितने भी टैग्स है, ये रहा नैव मेन्यू, और इसके अंदर जितने भी टैग्स है उन सभी टैग्स की मैं मार्जिन पैडिंग 0 कर देता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पे मैं इस क्लास को कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं स्टार सिलेक्टर का यूज करूंगा, margin 0, padding 0, list style type none, dot remove करने के लिए सेव, रिफ्रेश। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डॉट भी रिमूव हो गए और जो मार्जिन आ रही थी वो भी रिमूव हो गई। अब हम जो ये एंकर टैग है इसकी CSS करेंगे। तो यहाँ पे मैं कॉपी करता हूँ, पेरेंट क्लास को पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखूंगा ए। एंकर टैग को मैं दूंगा display flex, align item centre, padding में दूंगा टॉप बॉटम से 12 पिक्सल, लेफ्ट राइट से 15 पिक्सल, मार्जिन में दूंगा बॉटम से 8 पिक्सल, फॉन्ट साइज में दूंगा 15 पिक्सल, ट्रांजिशन में दूंगा 0.3s ऑल और फॉन्ट साइज के बाद यहाँ पे मैं कलर दूंगा hash A eight A nine B four. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एंकर की CSS हो चुकी है। एंकर की CSS के बाद यहाँ पे मैं आई टैग की CSS करूंगा जो कि एंकर के साथ है, ये देखिए। तो इसे मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि आई टैग कहाँ पे है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एंकर टैग के अंदर ही है आई टैग। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा आई, आई टैग को मैं यहाँ पे फॉन्ट साइज दूंगा 24 पिक्सल, पैडिंग में दूंगा राइट से 8 पिक्सल, कलर में यहाँ पे दूंगा hash six F seven one eight zero. Colour के बाद मैं इसे सेव करता हूँ, ब्राउजर में जाके रिफ्रेश करता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे आई टैग की CSS भी हो चुकी है। अब हम इस पे होवर इफेक्ट ऐड करेंगे, तो यहाँ पे मैं कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखूंगा होवर। नेविगेशन मेन्यू के अंदर जो ए टैग है उसके होवर पे यहाँ पे मैं कलर चेंज कर दूंगा hash F F F. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि होवर करने पे एंकर का कलर वाइट हो जा रहा है। यहाँ पे जो अलाइनमेंट है वो सही नहीं आ रही है क्योंकि जो आइकन्स है उनमें थोड़ा डिफरेंस है। तो यहाँ पे मैं आई टैग को विड्थ दे देता हूँ 35 पिक्सल, सेव, रिफ्रेश। अब आप देख सकते हैं कि अलाइनमेंट एकदम सही आ रही है। अब मैं यहाँ पे होवर पे आई टैग का कलर भी चेंज करूंगा, तो मैं इसे कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं लिखूंगा आई और कलर मैं यहाँ पे दूंगा hash one four nine D D D. Save, browser में जाके रिफ्रेश, तो अब आप देख सकते हैं कि हमारे आइकन का कलर भी चेंज हो रहा है और टेक्स्ट का भी। सो गाइस, हमारे यहाँ पे साइड मेन्यू कंप्लीट हो चुका है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.